जय हिंद प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, देखो SSC CGL में भर्ती आ चुकी है और आप SSC CGL के बारे में सब जानते होंगे। इसमें बहुत सारी अच्छी ऑफिसर रैंक की पोस्ट शामिल हैं। कुछ पोस्ट इसमें गजेटेड हैं और कुछ पोस्ट इसमें नॉन गजेटेड टाइप की हैं। तो इसके अंदर जितनी भी वैकेंसियां हैं, जितने भी टाइप की यहाँ पर पोस्ट होती है, उन सभी का यहाँ पर मैं कंबाइंड तरीके से डिस्कस करने वाला हूँ कि इनमें सैलरी कितनी मिलती है। ठीक है, फिलहाल 2022 के अकॉर्डिंग यहाँ पर मैं बात करूँगा कि 2022 के अकॉर्डिंग कितनी क्या सैलरी मिल रही है। जैसे यहाँ पर एक डबल AAO की पोस्ट होती है जो सबसे टॉप लेवल की पोस्ट होती है। यहाँ पर एक ASO की होती है, INSPECTOR की होती है, INCOME TAX INSPECTOR की होती है, एक्साइज INSPECTOR की होती है, असिस्टेंट सब INSPECTOR की होती है, Auditor की होती है, अकाउंटेंट की होती है, जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर की होती है। इस तरीके से यहाँ पर मल्टीपल टाइप की पोस्ट होती हैं और यहाँ पर मैं इन सभी मल्टीपल टाइप की पोस्टों की जो सैलरी है उसके बारे में यहाँ पर बात करने वाला हूँ। उनके सभी के सभी इनको जितने भी अलाउंसेज मिल रहे हैं फिलहाल 2022 के अकॉर्डिंग, उन सभी का यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। जैसे इनको basic pay, DA, HRA, TA, NPS, deduction, overall net salary, इन सभी के बारे में हम बहुत अच्छे से बात करने वाले हैं। अब देखो, इस चैनल का सबसे मेन मोटिव है आपको हर एक गवर्नमेंट वैकेंसी से अपडेट करना कि उसमें कितनी सैलरी मिल रही है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, रिजल्ट कब आएगा, एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जाएगी। इस तरीके से जो भी आपके माइंड में क्वेश्चन बनते हैं उन सभी को यहाँ पर सॉल्व करना है। तो यदि आप गवर्नमेंट जॉब बनना, एक गवर्नमेंट ऑफिसर बनना चाहते हो या सरकारी वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे हो तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं आपको ऑलवेज अपडेट रखने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तो अब हम अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें, देखो सीजीएल में यदि आप लगते हो तो यहाँ पर एक सबसे पॉजिटिव पॉइंट ये है कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है। ठीक है, केंद्र सरकार के अधीन आप काम करोगे तो सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। डीए फिलहाल में 34% प्रेजेंट टाइम में मिल रहा है, लेकिन अब इसको बढ़ाकर 38% किया जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग। एचआरए फिलहाल 9%, 18%, 27% के स्लैब के अकॉर्डिंग मिल रहा है। तो ये है एचआरए और डीए के बारे में दो इंपॉर्टेंट बातें। अब यहाँ पर हम बात करेंगे एक एक को लेकर। देखो यहाँ पर मैं बात करूँगा grade pay, grade pay, basic pay, DA, HRA, TA, gross salary, NPS, other deduction और टोटल डिडक्शन और नेट सैलरी के बारे में। ठीक है, अब देखो एनपीएस क्या होता है, नेशनल पे स्कीम होता है इसका फुल फॉर्म, और नेशनल पेंशन स्कीम होता है, सॉरी। आपकी जो बेसिक सैलरी होती है, जो आपका डीए होता है, इन दोनों को मिलाकर और इसका 10% होता है एनपीएस का मान।
जब आप गवर्नमेंट जॉब लगोगे तो एक गवर्नमेंट आपका एनपीएस अकाउंट बनाएगी और आपका जो महीने का एनपीएस कटेगा उसको आपके उस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगी। अब जितना आपका एनपीएस कटेगा उतना ही अमाउंट गवर्नमेंट अपनी तरफ से आपके उस अकाउंट में ऐड करेगी, ठीक है। और जब आप रिटायरमेंट लेके आओगे तो विद इंटरेस्ट आपको ये वापस कर देगी। तो ये जो एनपीएस आपका कट रहा है ना, इसको टेंशन नहीं लेना, ये आपका एक पॉजिटिव फंड है जो जस्ट डबल होकर आपको मिल रहा है। पाँच हज़ार आपका कट रहा है तो आपके एनपीएस अकाउंट में टोटल दस हज़ार अमाउंट जुड़ेगा, क्योंकि पाँच हज़ार गवर्नमेंट खुद की तरफ से और पाँच हज़ार आपका काटेगी। और जब आप रिटायरमेंट लेके आओगे तो आपको वापस मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले डबल ए ओ, जिसको हम असिस्टेंट Auditor ऑफिसर बोलते हैं, और ये mostly C and A G department में काम करते हैं। अड़तालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट होती है। बेसिक पे सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये से स्टार्ट होता है। डीए फिलहाल में अड़तीस परसेंट है तो अट्ठारह हज़ार अट्ठासी रुपये डीए हो गया। सत्ताईस परसेंट के अकॉर्डिंग हम एच आर ए काउंट करते हैं बारह हज़ार आठ सौ बावन रुपये। छत्तीस सौ रुपये इनको ट्रांसपोर्ट का अलाउंस मिलता है। इस तरीके से टोटल ग्रोस सैलरी बनती है इनकी बयासी हज़ार एक सौ चालीस रुपये। एन पी एस करते हैं इनका पैंसठ सौ अड़सठ रुपये। अदर अलाउंस करते हैं इनके जो मेडिकल से रिलेटेड हैं जो सात सौ दस रुपये, ये आपका कटेगा ही। टोटल डिडक्शन हुआ बहत्तर सौ अठहत्तर रुपये। और ओवरऑल जो नेट सैलरी है वो मिली आपकी, आपकी ग्रोस सैलरी में से यदि हम डिडक्शन को माइनस कर देते हैं तो वो आपकी नेट सैलरी आएगी चौहत्तर हज़ार आठ सौ बासठ रुपये, ठीक है। अब उसके बाद में हम बात करते हैं A S O, assistant section officer secretariat, जो कि, जो ए एस ओ होता है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये सेक्रेटरीट में, आई बी में, मिनिस्ट्री में या ए एफ एच क्यू में, इनमें काम करने का मौका मिलता है इनको। Income tax inspector जिनको सी बी डी टी या सी बी आई सी में काम करने का मौका मिलता है। सब INSPECTOR इनको सी बी आई में काम करने का मौका मिलता है और INSPECTOR इनको सी बी एन में काम करने का मौका मिलता है, सेंट्रल ब्यूरो नारकोटिक्स में। ग्रेड पे होता है इनका छियालीस सौ। बेसिक सैलरी इनकी स्टार्ट होती है चौवालीस हज़ार नौ सौ से। डीए बन का बनता है इनका सत्रह हज़ार बासठ रुपये। एच आर ए करता है इनका बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपये। टी ए मिलता है इनको, सॉरी एच आर ए मिलता है इनको बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपये। डी ए मिलता है इनको सत्रह हज़ार बासठ रुपये। ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है इनको छत्तीस सौ रुपये। और इस तरीके से इनकी टोटल ग्रोस सैलरी बनती है सतहत्तर हज़ार छः सौ पिचासी रुपये फिलहाल दो हज़ार बाईस के अनुसार।
इनका एनपीएस कटा इकसठ सौ छियानवे रुपये, छः हज़ार एक सौ छियानवे रुपये, सात सौ दस रुपये इनका अदर डिडक्शन हो जाता है। टोटल डिडक्शन हो रहा है इनका छः हज़ार नौ सौ छः रुपये। नेट सैलरी मिलती थी इनको पहले महीने की। नेट सैलरी कितनी मिलेगी? सत्तर हज़ार सात सौ सात नौ रुपये। बहुत अच्छा खासा अमाउंट होता है। उसके बाद में हम बात करते हैं जस्ट आगे चलकर असिस्टेंट सब INSPECTOR, जिनको एन आई ए में काम करने का मौका मिलेगा, जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर जिनको मिनिस्ट्री में काम करने का मौका मिलेगा, डिविजनल अकाउंटेंट जिनको सी एंड ए जी में काम करने का मौका मिलेगा। बयालीस सौ ग्रेड पे होता है। बेसिक सैलरी स्टार्ट होती है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से। इनको डी ए मिलता है तेरह हज़ार चार सौ बावन रुपये। इनको एच आर ए मिलता है पचानवे सौ अट्ठावन रुपये। ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है इनको छत्तीस सौ रुपये। ठीक है, <coughs> टोटल ग्रोस सैलरी बनती है इनकी बासठ हज़ार दस रुपये। एनपीएस कट जाता है इनका अड़तालीस सौ पिचासी रुपये। अदर डिडक्शन हो जाते हैं इनके पाँच सौ दस रुपये के। टोटल डिडक्शन हो गए इनका पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे रुपये। और ग्रोस सैलरी में से यदि हम डिडक्शन को लेस कर देते हैं तो इनकी नेट सैलरी बनती है छप्पन हज़ार छः सौ पंद्रह रुपये। उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर Auditor के बारे में। देखो Auditor जिनको सी एन ए जी में, सी जी डी ए में और या मिनिस्ट्री में काम करने का मौका मिलता है। अकाउंटेंट जिनको सी एंड ए जी में और मिनिस्ट्री में काम करने का मौका मिलता है। जूनियर अकाउंटेंट, तो इनका जो बेसिक ग्रेड पे होता है वो होता है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे। बेसिक सैलरी होती है इनकी उनतीस हज़ार दो सौ रुपये। डी ए मिलता है इनको ग्यारह हज़ार छियानवे रुपये। एच आर ए मिलता है इनको अठहत्तर सौ चौरासी रुपये। ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है इनको छत्तीस सौ रुपये। टोटल ग्रोस सैलरी बनती है इनकी इक्यावन हज़ार सात सौ अस्सी रुपये। अब इसके बाद में इनका एनपीएस कटता है चार हज़ार उनतीस रुपये। अदर डिडक्शन होता है इनका दो सौ अस्सी रुपये। टोटल कटौती होती है इनकी चार हज़ार तीन सौ नौ रुपये। नेट सैलरी मिलती है इनके पहले महीने की सैंतालीस हज़ार चार सौ इकहत्तर रुपये। ठीक है, उसके बाद में हम बात करते हैं पोस्टल असिस्टेंट सीनियर सेक्रेटरीट की। टैक्स असिस्टेंट जिनको सी बी डी टी और सी बी आई सी में काम करने का मौका मिलेगा। सब INSPECTOR जिनको सी बी एन में काम करने का मौका मिलेगा और अपर डिविजनल क्लर्क, इनका ग्रेड पे होता है चौबीस सौ का। बेसिक सैलरी होती है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये। इनको डीए मिलता है छियानवे सौ नब्बे रुपये का। इनको एच आर ए मिलता है अड़सठ सौ पिचासी रुपये। सत्ताईस परसेंट स्लैब के अकॉर्डिंग जहाँ अट्ठारह परसेंट मिलता है वहाँ अट्ठारह परसेंट हो जाएगा, जहाँ पर नौ परसेंट मिलता है वहाँ पर नौ परसेंट हो जाएगा। टीए मिलता है इनको छत्तीस सौ रुपये। ग्रोस सैलरी हो गई इनकी पैंतालीस हज़ार छः सौ पिचहत्तर रुपये इन सभी को जोड़कर।
एनपीएस कटा इनका पैंतीस सौ उन्नीस रुपये, अदर डिडक्शन हुए उनके दो सौ अस्सी रुपये के, टोटल डिडक्शन हुआ तीन हज़ार सात सौ सात नौ रुपये निन्यानवे रुपये और नेट सैलरी बन गई इनकी इकतालीस हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये। ठीक है, तो ये है इनकी नेट सैलरी। तो इस तरीके से ये कुछ पोस्ट थी जिनकी सैलरी के बारे में था। अब देखो एच आर ए फिक्स नहीं होता, एच आर ए तीन स्लैब में मिलता है, नौ परसेंट, अट्ठारह परसेंट, सत्ताईस परसेंट। आपको जहाँ नौ परसेंट एच आर ए मिलेगा बेसिक सैलरी का नौ परसेंट, आपको जहाँ अट्ठारह परसेंट एच आर ए मिलेगा बेसिक सैलरी का अट्ठारह परसेंट, जहाँ पर आपको सत्ताईस परसेंट एच आर ए मिलेगा बेसिक सैलरी का सत्ताईस परसेंट। ठीक है, सैलरी इंक्रीजमेंट की बात करें, सैलरी में दो तरीके से इंक्रीजमेंट होता है। एक तो बेसिक सैलरी में जो हर साल एवरेज तीन परसेंट बढ़ती है, दूसरा होता है आपका D M A, D N S allowance में, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट पर डिपेंड करता है, साल में दो बार बढ़ता है डी ए, अब वो कितना बढ़ता है ये डिपेंड गवर्नमेंट पर करता है। ठीक है, फिलहाल डी ए की जो ग्रोथ रेट है, वो जो इंक्रीजमेंट रेट है वो स्लो चल रही है कोरोना के बाद में। अब दो साल में चार परसेंट डी ए बढ़ रहा है। ठीक है, अदरवाइज एवरेज एक साल में तीन से चार परसेंट इनका डीए बढ़ता रहता है, तीन परसेंट इनकी बेसिक सैलरी बढ़ती रहती है। तो इस तरीके से बहुत गजब की सैलरी मिलती है, बहुत शानदार वाली, बहुत ही गजब की नौकरी है ये। ठीक है, अब आपके अंदर एक मोटिवेशन आया हो, आप इसी तरीके से ऑलवेज मोटिवेट रहना चाहते हो, SSC CGL से रिलेटेड कोई भी नया नोटिफिकेशन आता है उससे आप ऑलवेज अपडेट रहना चाहते हो, तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks, bye.